नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज फिर से मैं हाजिर हूँ न्यू ट्रिक और न्यू हैक के साथ। तो वीडियो ज़रा सा भी दोस्तों यूज़फुल लगे तो लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज का मेरा फर्स्ट आइडिया है दोस्तों प्रेस को लेकर। जैसा कि प्रेस से हम लोग कपड़ा प्रेस करते हैं, बहुत ही काम करते हैं, काम लेते हैं सामान से, तो टाइम टू टाइम इसका साफ़ सफाई ना करें तो गंदा हो जाता है, अच्छा नहीं लगता है देखने में। तो दोस्तों आज हम साफ़ करने वाले हैं इसे कोलगेट से। तो इलेक्ट्रिक सामान है तो इसे हम पानी से तो साफ़ नहीं कर सकते हैं और कोई चीज़ से। तो यहाँ पे हम कोलगेट ले लिए हैं, एक ब्रश ले लिए हैं। इस तरीके से रफ करके अच्छे से लगा दीजिए पूरे में कोलगेट। और देखिए बहुत ही एकदम देखने में तुरंत ही लगेगा कि एकदम आज का ख़रीदा हुआ मेरा एकदम से हो गया है चमकीला। तो यहाँ पे देखिए हम चारों तरफ से रगड़ लिए हैं, साफ़ कर लिए हैं और एक रुमाल ले लेंगे यहाँ पे, और नीचे में भी तले में भी जहाँ से प्रेस करते हैं वहाँ भी साफ़ कर सकते हैं। और एक रुमाल ले लेना है, रुमाल को थोड़ा सा हल्का पानी में डुबो देना है, उसके बाद सारा पानी निचोड़ लेना है, अच्छे से प्रेस को पोंछ लेना है, पोंछने पोंछ के और इसको थोड़ा सा सुखा दीजिए ऐसे ही हवा में पंखे के नीचे रख के, क्योंकि इलेक्ट्रिक सामान है दोस्तों तो पानी इसमें नहीं चाहिए। तो देखिए कितना मेरा चमकदार नया जैसा हो गया है। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो नेक्स्ट आइडिया हमारा है बच्चे का शूज को लेकर। जैसा कि डेली स्कूल जाते हैं बच्चे हमारे, और पॉलिश करने के लिए हमारे पास पॉलिश ख़त्म हो गया है, जो पॉलिश मारने वाला जो मिलता है वो। तो हम बच्चे का शूज स्कूल जाना है तो कैसे पॉलिश करें, तो घर का ट्रिक आज बताने वाले हैं दोस्तों कि घर के सामान से भी हम पॉलिश कर सकते हैं बच्चे के शूज में और लाइटनेस ला सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम ले लिए हैं नील, जो होता है उजाला बोलता है नील। तो ये मेरा ढाला नील जो मिलता है बीस रुपये लीटर वो है। और यहाँ पे ले लेना है थोड़ा सा नारियल का तेल एक ले लेना है, कॉटन का कपड़ा, कॉटन का कपड़ा हो या रुई हो ले लीजिए। और थोड़ा सा लगा लेना है नारियल तेल कॉटन के कपड़े पे, और थोड़ा सा ले लेना है नील, और इस तरीके से सूज को रब कर दीजिए। देखिए पॉलिश मार दीजिए, देखिएगा एकदम लगेगा कि ना कि हम नारियल तेल और नील से पॉलिश नहीं किए, एकदम पॉलिश से पॉलिश किया हुआ है एकदम से। घर का बहुत ही कमाल का जुगाड़ है दोस्तों, और ये बचत वाला जुगाड़ है। एक रुपया बिना खर्च किए मेरे बच्चे का जो है शूज एकदम देखने में लाइटनेस हो जाएगा। तो है ना दोस्तों यूज़फुल वीडियो, कमाल का टिप्स। देखिए कितना लाइटनेस मेरा हो गया है, दोनों में अंतर फ़र्क दिख रहा होगा। तो इस ट्रिक को फॉलो करके आप लोग ढेरों पैसा बचा सकते हैं अपने घर के जुगाड़ से। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट टिप हमारा है पर्स को लेकर। जैसा कि पर्स तो हमें मार्केट जाते हैं तो लेकर ही जाते हैं, टू टाइम टू टाइम दोस्तों इसका भी देखभाल करना होता है, क्योंकि बरसात का मौसम आ गया है। बरसात के मौसम में ना बैड स्मेल पर्स में से भी आने लगता है।
सीलन की बदबू आने लगती है। तो यहाँ पे देखिए कोई टेलकम पाउडर ले लीजिए और इस तरीके से पर्स में डाल दीजिए, तो सीलन का बदबू जो है और जो बैड स्मेल है ये सब नहीं आएगा, क्योंकि टेलकम पाउडर से अच्छा सुगंध आएगा। और कोई भी न्यूज़पेपर हो या कॉपी के पेपर हो, उस इसे रख दीजिए अच्छे से। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। नेक्स्ट टिप हमारा आटा को लेकर है। जैसा कि हम लोग रोटी बनाने के लिए आटा गूँथते हैं दोस्तों, तो कभी कभार बच जाता है, ऐसा नहीं है। अगर शाम को हम रोटी बनाने के लिए आटा गूँथे हैं तो सवेरे बच जाता है, तो सुबह तक रखना पड़ता है। तो ऐसा नहीं करना भी चाहिए, क्योंकि हम रोटी जितना बनाना है हमें उतना ही आटा लगाना चाहिए, क्योंकि आटे हमारे ख़राब हो सकते हैं इसे अच्छे से हम ना रखें तो। तो अगर दोस्तों हमारे घर में अगर हम रोटी बना रहे हैं, आटा अगर बच जाए तो हम कैसे इसे संभाल के रखें। जो हमारा देखते हैं होंगे कि आटा अगर कुछ देर तक गूँथ के ऐसे ही ढक के छोड़ देते हैं तो आटा में परत हो जाता है ऊपर से सूखा सूखा सा, और आटा काला दिखने लगता है। तो ऐसा ना हो तो इसके लिए यहाँ पे कॉटन का कोई कपड़ा ले लीजिए, इसे भिगो दीजिए पानी में। भिगोने के बाद उसमें आटा को लपेट के अच्छे से रखिए। और यहाँ पे एक ले लीजिए प्लास्टिक, अगर प्लास्टिक में ढक के रखना चाहते हैं इस तरीके से सुबह तक रख देना है। और नहीं हो तो गमला में पानी करके और इसे हल्का डाल के रखिए। और नहीं है दोस्तों तो ढक्कन भी लगा के रख सकते हैं। इस तरीके से आटा मेरा एकदम से ख़राब नहीं होगा। ये मेरा बहुत ही काम का टिप्स है दोस्तों आटा रखने के लिए। तो हाँ दोस्तों, आज का टिप्स कैसा लगा, वीडियो वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा, नहीं हो तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा।